hello दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप dream11 application को open करते हैं तो जैसे ही आप open करते हैं तो वो एप्लीकेशन open नहीं होती है, खुलती नहीं है। यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, network problem आ जाती है। तो आज की इस video में आपको बताऊंगा कि इस network problem को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। बस दो मिनट में आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। 100% वर्किंग सेटिंग यहाँ पर ट्रिक आपको बताने वाला हूँ जो आपको कोई नहीं बताया होगा। बहुत ही आसान तरीके से बस दो मिनट में आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। बस आपको मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ। हम मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुके हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं कि dream11 application को open करते हैं। open करने के बाद यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आता है। यहाँ पर जितना भी आप रिट्राई करो इस प्रकार का यहाँ पर समथिंग रॉन्ग करके यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। उसके बाद से यहाँ पर नीचे आपको देख सकते हैं पूरा आपको network problem बता रहा है। जैसे आप यहाँ पर सेकंड में क्लिक करेंगे, रिवार्ड में क्लिक करेंगे या चैट में क्लिक करेंगे, सभी जगह यही ऑप्शन आता है, यही प्रॉब्लम आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं देख सकते हैं। हमारा नेट वगैरह भी यहाँ पर सभी चालू है, आप लोग देख सकते हैं नेट यहाँ पर चालू है। यहाँ पर कितने के बी पी एस चल रहा है वो भी यहाँ पर आपको दिखा रहा है, वरना आप लोग बोलोगे कि नेट बंद करके कर रहे हो। तो इस तरीके से आ रहा, फिर भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है। यहाँ पर इसी प्रकार का ऑप्शन आ रहा है। तो इसको कैसे ठीक करना है आपको दो तीन सेटिंग बताऊंगा जो कि एकदम 100% यूजफुल होंगी, जिसके वजह से आप इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसान तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेते हैं। उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाना, कोई भी कमेंट करना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस Video को शेयर करो अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ जो भी इस ऐप को यूज करते हैं। तो चलिए सीधा मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ पर हमें और आपको बताते हैं क्या क्या आपको सेटिंग करनी है। सबसे पहले ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो ऑप्शन आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है, क्या आपको करना चाहिए, कहाँ से ठीक होगा। तो सबसे पहले तो आपको चेकआउट कर लेना है कि क्या आपका जो dream11 application है कोई अपडेट तो नहीं मांग रहा है, कोई अपडेट तो नहीं आया है, या आपको सबसे पहले अपडेट कर लेना है। कहाँ से अपडेट करना है इस पर भी मैंने कंप्लीट Video बनाया है। और साथ ही dream11 application में जो आधार वेरीफाई का ऑप्शन आता है उसे कैसे हटाना है, कैसे या लिंक करना है, अगर आप लिंक करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं तो वो कैसे क्या करेंगे, पूरी जानकारी मैंने अलग से Video बनाया है। ऊपर आप Video को लिंक देख सकते हैं या आप जो Video देख रहे हैं Video को जैसे आप टाइटल पर क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन open हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है सभी Video का, जो कि पैसे Add नहीं हो रहे हैं, Location problem, सभी पर Video बनाया है। आपको Video के लास्ट में सभी Video का बॉक्स दिख जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके उन सभी Video को देख सकते हैं या सभी Video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरा आपको काम क्या करना है कि इसको कट कर देना है। आपको सबसे पहले आ जाना है अपने मोबाइल फोन पर। यहाँ पर मैं मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको dream11 application को एक बार से होल्ड करके रखना है, ऐसे दबा के रखना दो तीन सेकेंड तक। उसके बाद इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पर। तो जैसे हम यहाँ पर ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जैसे कि परमिशन का हो गया, बैटरी यूजेस का हो गया, उसके बाद स्टोरेज यूजेस का हो गया। तो स्टोरेज यूजेस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से आपको नीचे मिलेगा क्लियर कैच का, क्लियर कैच कर देना है, जीरो हो जाएगा। उसके बाद क्लियर डेटा कर देना है, क्लियर डेटा कर देंगे तो ये जो सारी सेटिंग थी, सारी प्रॉब्लम थी, वो खत्म हो चुकी है। अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको फिर से dream11 application को open करके मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करेंगे तो आप आसानी से इसमें ये प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। यहाँ पर मैंने देख सकते हैं इस प्रकार का ऑप्शन किया है। उसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर डाल के आसानी से लॉगिन करेंगे। उसके बाद से ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए यहाँ पर ठीक हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर ओटीपी डाल के लॉगिन किया है मैंने, सारा कुछ लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद इसको कैंसिल कर देंगे और आसानी से देख सकते हैं आप सभी लोग यहाँ पर ये ऐप यहाँ पर चलने लगा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे तरीके से आप जहाँ पर भी क्लिक करोगे आसानी से खुल जा रहा है, सारा कुछ यहाँ पर अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं सारा कुछ अच्छे तरीके से यहाँ पर क्लिक हो रहा है, सारा कुछ अच्छे तरीके से चल रहा है। बाकी आप बगल में वीडियो देख सकते हैं कि आधार वेरीफाई वाला वीडियो मैंने बनाया है। आधार वेरीफाई वाला प्रॉब्लम जो आ रहा है उसे कैसे ठीक करना है और साथ ही पैसे जो ऐड करने में प्रॉब्लम आती है वो भी वीडियो है बगल में आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।